आपने यहाँ पर हिंदुत्व विचारधारा की बात करी, तो क्या हिंदुत्व विचारधारा ये कहती है कि अल्पसंख्यकों को उनका काम मत करने दो? यहाँ पर कांग्रेस परिवार या गांधी परिवार जिसे कहा जाता है, उनकी तस्वीरें मिटा दो या फिर उनके योगदान को मिटा दीजिए। क्या बीजेपी यहाँ पर हिंदुत्व के नाम पर सिर्फ अपना एजेंडा चला रही है, अपना वोट बैंक कमा रही है, अल्पसंख्यकों को परेशान कर रही है? यानी देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक हिटलरवादी सरकार क्या चलाने की कोशिश की जा रही है। ये बड़ा प्रश्न यहाँ पर जो है कांग्रेस के लोग उठाते हैं। आपको इसमें कितनी सच्चाई दिखाई दिखाई देती है कि ये सरकार जो है लोकतंत्र को बड़ा नुकसान पहुंचा रही है और अपना एजेंडा चलाने के लिए सिर्फ जनता को यहां पर आ, आ, कह लिया जाए बरगला बरगला रही है?
देखिए दौलत, अगर पूरे मामले को आप देखें तो ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से जो सरकार है वो आते ही जो है सारी चीज़ें लोकतंत्र ख़त्म करने के प्रयास में करी। तो खैर राजनीतिक बयानबाजी लगातार कांग्रेस तरफ से हो रही है, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि देखिए आपके जो सम्मानित लोग हैं और जो चुक वो किसी भी पार्टी के हो सकते हैं, ऐसा नहीं कांग्रेस पार्टी के सारे लोग सम्मानित हैं। अटल जी को जो सभी लोग सम्मान देते हैं वो बीजेपी से आते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनकी जो प्रतिष्ठा को कहीं ना कहीं धूमिल किया जाए, उनके नाम को कहीं ना कहीं ख़राब किया जाए, और ये कतई नहीं किया जाना चाहिए। और जिस तरह से नेहरू का कद रहा है, देखिए तीन बार पीएम रहे देश के, एक लंबा चौड़ा उनका कह सकते हैं कि देश के लिए योगदान रहा है, तो ऐसे में उनको छोटा करें कहीं ना कहीं बीजेपी खुद को बहुत ऊंचा नहीं कर सकती, ये समझने की ज़रूरत है। क्योंकि आप जब अपने महापुरुषों को इस तरह से छोटा करके दिखाते हैं, छोटा करके आंकते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी छोटी सोच वहाँ पर नजर आती है और कहीं ना कहीं आपका जो अंदाज है और जो जिस तरह से आप जो चीज़ों को सामने रखते हैं उससे देश भी कहीं ना कहीं आहत होता है। क्योंकि नेहरू किसी एक पार्टी के नहीं है, नेहरू देश के हैं और सभी लोग कहीं ना कहीं उनका सम्मान करते हैं। ऐसे में ये लॉजिक देना कि तस्वीर पुरानी हो गई थी इसलिए उसको हमने उतार दिया और अंबेडकर जी की तस्वीर लगा दी, तो ऐसे में दोनों का ही कहीं ना कहीं अपमान है कि आप अंबेडकर जी को भी जो है लेकर आए हो तो क्या उसकी भी कोई एक ठोस वजह नहीं है आपके पास। तो ऐसे में ये बात अपने आप में बीजेपी को समझना चाहिए कि जिस तरह का बयान वो दे रहे हैं कि अंबेडकर को तस्वीर हमने इसलिए लगाई कि नेहरू की तस्वीर पुरानी हो गई थी, यानी कि आपको जो है अंबेडकर की तस्वीर लगाने का भी कोई मन नहीं था। तो ऐसे में जो बात आप कह रहे हो कहीं ना कहीं वो तर्कसंगत नहीं है, खासकर बीजेपी को ये बात समझनी चाहिए।
जी
और देखिए एक बार फिर मैं कहूँगा कि महापुरुष चाहे किसी भी पार्टी का हो, जिसने भी देश के लिए बेहतर कुछ काम किया है उसकी हमेशा उसकी इज्जत सम्मान होना चाहिए। वो चाहे विधानसभा में हो, चाहे किसी भी स्थल में हो, अगर उसके नाम से कोई चीज़ है तो उसको बेहतर तो किया जाना चाहिए, उसको हटाकर आप उसकी जो प्रतिष्ठा है, उसकी इज्जत है, सम्मान है, उसको मेरे ख्याल से कतई कम नहीं कर सकते।
बिल्कुल, यहाँ पर चाहे वो नेहरू हों, चाहे वो अन्य नेता हों जिन्होंने भारत का नेतृत्व किया, और उनकी छवि मिटाना कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि आपकी सोच क्या है। आपकी सोच यहाँ पर विपक्ष को पूरी तरीके से खत्म करने की है, जो शायद यहाँ पर बीजेपी का सपना साकार हो, क्योंकि लगातार यहाँ पर अब मध्य प्रदेश की जनता विरोध कर रही है। मध्य प्रदेश की जनता तो पहले से ही mohan yadav को सीएम बनाए जाने फैसले के खिलाफ थी, क्योंकि शिवराज सिंह गद्दी, शिवराज सिंह चौहान की गद्दी छीनकर उनको दी गई थी। लेकिन अब लगातार जो उनके यहाँ पर फैसले सामने आ रहे हैं, कहीं ना कहीं वो बीजेपी की छवि को कमजोर करते नजर आ रहे हैं और 2024 से पहले पूरी बीजेपी की शक्ति को यहाँ पर कमजोर कर रहे हैं। तो आखिर यहाँ पर कितना आसान होगा बीजेपी के बाद इन नए सीएमओ को लाकर खड़ा करना और इनके फैसलों पर किस तरीके से अब बीजेपी के नेता एक्ट करेंगे, ये देखने वाली बात होगी। बाकी तमाम जनता और कांग्रेस नेता तो इस पूरे मामले पर सड़कों पर उतर चुके हैं। तो देखना होगा इस मामले में क्या नया मोड़ आता है या फिर क्या यहाँ पर अब मोहन सिंह यादव माफी मांगते हुए नजर आ सकते हैं कि नहीं। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news. धन्यवाद।